Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Senior Women's T20 League की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Bengal women versus Saurashtra women के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच के, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर ई सी सी इंटरनेशनल टी टेन के वीडियोज मिल जाएंगे, के सी सी टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे, ऐसे जूनियर टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाला है। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें इस मैच की तो ये मैच सुबह में 11 बजे यहाँ पर doctor Y S Rajasekhara Reddy A C A V D C A international cricket stadium Visakhapatnam में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से न्यूट्रल एंड बैलेंस है, लेकिन बॉलिंग के लिए अच्छी पिच है। रन्स एवरेज यहाँ से 130 के 150 के आसपास बन सकते हैं। देखो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है, देखो बंगाल वुमेन टीम, बंगाल वुमेन जो टीम है ना वो मजबूत टीम है, क्योंकि इसने पहली मैच यहाँ से मुंबई को भी हरा के आ रही है और वैसे भी इनके पास ऐसे ऑलराउंडर्स हैं जो कि कभी भी ऐसे पारी को पलट सकते हैं। और I think शायद one of the best team है इस पूरी टूर्नामेंट की। तो यहाँ से जीतने के मैक्सिमम चांसेस यहाँ से बंगाल वुमेन्स के लग रहे हैं, लेकिन सौराष्ट्र वुमन टक्कर दे सकती है, लेकिन ज़्यादातर मैक्सिमम चांसेस यहाँ से 70 से 80 परसेंट जीतती हुई यहाँ से बंगाल ही नजर आएगी। मैं थोड़ा सा फोकस यहाँ से बंगाल के ऊपर ज़्यादा करूंगा। आ, ये वो अगर पहले बैटिंग करवाई तो बंगाल अगर पहले बैटिंग करवाएगी तो ये 150 के प्लस भी कर सकती है। कुछ ऐसे प्लेयर है बंगाल के पास अगर खेल गए तो ऐसे 150 के प्लस भी स्कोर बन सकता है। चेजिंग में इस ग्राउंड का रिकॉर्ड है, ऐसे 15 में से 8 बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो ज़्यादातर यहाँ पर मैक्सिमम चांसेस जो रहेगा वो यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम को रह सकता है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ से चेजिंग करना पसंद कर सकती है। बंगाल वुमन ने एक मैच खेली और जीत के आ रही है। ओपनिंग में यहाँ से प्रियंका बाला और धरा गुज्जर दोनों ओपनिंग करवाए। देखो कुछ प्लेयर यहाँ पर नहीं खेले। लास्ट मैच की बात करो तो ये जैसे कि यहाँ पर अंकिता चक्रवर्ती, रुमेली धार, यहाँ से वृष्टि सुसंता मांझी, यहाँ से तिशा साधु जैसे अच्छे प्लेयर नहीं खेले लास्ट मैच के अंदर। तो यहाँ से वही बात है कि अगर ये खेलते हैं तो टीम में और भी मजबूती आएगी। ऐसे श्रेयांशी एच भी एक अच्छी चॉइस है। तो अभी इन्होंने भी लास्ट मैच के अंदर उनको हरा दिया, मीन्स यहाँ पर मुंबई को हरा दिया। तो प्रियंका बाला और यहाँ पर धरा गुज्जर दोनों ने ओपनिंग करवाया। अब प्रियंका बाला की बात करें तो ऐसे दस मैच के अंदर एक सौ तिहत्तर रन है। प्लेयर अच्छी है, ऐसे रेगुलर बेसिस पर ओपनिंग करवाती हुई प्लेयर है। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेती है, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेती है, लेकिन बॉलिंग से कोई भी आंकड़े नहीं है, तो बॉलिंग से कोई उम्मीद भी नहीं है। तो बैटिंग से यहाँ से अच्छा एडवांटेज दे सकती है। I think शायद मैं इनको लेके जा सकता हूँ। यहाँ से धरा गुज्जर की बात करूँ तो ये ओवर्स करवाती है। दस मैच के अंदर सात विकेट इन्होंने जब यहाँ से बंगाल टी ट्वेंटी खेली गई थी ना, वुमन टी ट्वेंटी, वहाँ पर रेगुलर बेसिस पर ओपनिंग या वन डाउन आती थी और इसके साथ यहाँ से चार ओवर्स पूरी करवाती थी। तो ओवर्स करवाएगी क्योंकि लास्ट मैच के अंदर I think शायद बहुत ही कम आठ ओवर्स का ही गेम हुआ था। आठ ओवर्स की गेम के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं करवाए, लेकिन बीस ओवर का पूरा गेम हुआ तो यहाँ से दो से तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकती है। तो शायद धरा गुज्जर इंपॉर्टेंस रहेगी। ऐसे रुमेली दार नहीं खेलती तो यहाँ पर धरा गुज्जर इंपॉर्टेंस रहेगी। कशिश अग्रवाल के ओवरऑल जो भी रिकॉर्ड्स रहेंगे मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करा दूंगा। अभी के लिए वन वन डाउन के लिए तो उस हिसाब से हम लोग, लेकिन इनके जब तक ओवरऑल रिकॉर्ड्स नहीं देख लें तब तक हम लोग इनको अभी के लिए अवॉइड कर रहे हैं। लेकिन इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स अगर खेलती है अगली मैच तो यहाँ पर मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा। Mita Paul very important pick, देखो ये भी ओवर्स करवा लेती है और मेरी कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप की चॉइस यहाँ पर मिता पॉल रहेगी। मैं इनको ही कैप्टन करते हुए जाऊंगा। लास्ट मैच के अंदर पंद्रह रन किए, ओवरऑल दस मैच के अंदर तीन सौ उनचालीस रन है, आठ विकेट है, तीस पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए डेफिनेटली हमें लेके जाना है। इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। प्रीति मंडल लास्ट मैच के लिए जहाँ पर दो विकेट दो रन किए और इससे पहले बात करूँ तो इन्होंने बंगाल वुमन टी ट्वेंटी के अंदर इस तरह से परफॉर्मेंस दिया था। कुछ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ मैचेस खेली थी जहाँ पर इतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं था। एक बार यहाँ पर छब्बीस रन किए थे, वही उनका मेन परफॉर्मेंस था और ऐसा अठारह रन किए। तो इतने कुछ खास इंपॉर्टेंस है नहीं यहाँ पर। प्रीति मंडल रिस्की खेलो तभी ट्राई करेगा। बाकी तिथि स्वपन दास को जरूर लेके जाना है हमें। देखो लास्ट मैच के अंदर सिर्फ तीन रन किए, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों ही से तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकती है ऐसे तिथि स्वपन दास, तो इनको डेफिनेटली लेके जाना है। और मीन्स यहाँ पर बहुत ही रिस्की खेलो ऐसे ग्रैंड लीग वगैरह तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो क्योंकि ये कभी भी बैटिंग से भी ऊपर आ सकती है। सुसंता संसिता सुमित विश्वास के लास्ट मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई, ओवरऑल दस मैच के अंदर दो सौ छियालीस रन है, भरोसा कर सकते हैं इनके ऊपर और ये कभी भी ऐसे ये भी यहाँ से ऊपर से प्रमोट हो सकती है। देखो लास्ट मैच की जो भी जो भी मैच थी लास्ट, तो वो पूरी अनप्रेडिक्टेबल थी क्योंकि कम ओवर की मैच थी, आठ ओवर्स की मैच थी, तो यहाँ पर वुमन में ज़्यादा कुछ एक्सेप्टेशन रहती नहीं है, तो इसके लिए ये सारी प्लेयर्स सबको खेलती हुई नजर नहीं आई, लेकिन बीस ओवर्स पूरी होगी तो ऐसे तीथस तीथस दास का भी तिथि स्वपन दास की भी बैटिंग आएगी और ऐसे सुमित विश्वास की भी बैटिंग आएगी। सु, सुकन्या परिदा वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी यहाँ पर। जुमिया खातून वेरी इंपॉर्टेंट, अभी जुमिया खातून चार ओवर्स पूरी करेगी, बीस ओवर्स की मैच हुई जैसे जुमिया खातून और ऐसे गोहार सुल्ताना है वो दोनों ही चार ओवर्स पूरी करेंगे। देखो बॉलर्स की बात करो तो ये चारों ही बॉलर्स जो है यहाँ पर सुकन्या परिदा, जुमिया खातून, गोहार सुल्ताना यहाँ से शाइकिया इशाक, ये चारों बॉलर्स को आपको लेके जाना है क्योंकि ये चारों बॉलर्स उस लेवल के जो कभी भी यहाँ से तीन से चार विकेट भी निकाल सकते हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर सुकन्या परिदा और इशाक करते हैं, डेथ ओवर्स मेंशन करना थोड़ा सा मुश्किल है।
और बेंच की बात करें तो बेंच से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगी तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगी, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा क्योंकि ये जो प्लेयर है इनमें से कोई भी प्लेयर खेलती है तो इनके सारे अपडेट वगैरह मिलेगी और वहाँ पर आपको चेंजेस करने में भी आसानी होगी और विनिंग करने में भी आसानी होगी। तो यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस रहने वाला है। सौराष्ट्र अपनी पहली मैच खेलेगी। ओपनिंग की बात करें तो देखो ये जो आंकड़े हैं ना यहाँ पर उनकी जो last ODI match one day match खेली गई ना उसके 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 मुताबिक यहाँ पर आंकड़े मेंशन किए मैंने। ओपनिंग में ऐसे पूजा निमावत और यहाँ से रिधि रूपाल रूपारेल दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। रूपारेल की बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे, अच्छी चॉइस है यहाँ से टीम की कैप्टनसी भी करवाती है। दस मैच के अंदर एक सौ छियासी रन उन्होंने वनडे के अंदर किए। और पूजा निमावत की बात करें तो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करवा लेती है। उन्होंने भी ओडीडी के अंदर दस मैच के अंदर एक सौ पचासी रन साथ में छः विकेट निकाले। लेफ्ट आर्म अठोड़ा गेंदबाजी ऐसे मिडल ओवर्स वगैरह में यानी कि सात से जो पंद्रह ओवर्स वाली मैचेस होती हैं वहाँ पर यह ओवर्स करती हुई नजर आएगी। तो ऐसे निमावत को <coughs> मैं जरूर ट्राई करूँगा, ऐसे रिधि को भी ट्राई कर लेंगे। जयश्री ओपनिंग भी करवाती है। देखो लास्ट मैच के अंदर मैंने यहाँ पर वन डाउन में मेंशन किया है, लेकिन ये ओपनिंग में भी आ सकते हैं। लेकिन ओवरऑल तीन मैच के तीन मैच के उनके रिकॉर्ड्स मिले टी ट्वेंटी के, जहाँ पर उन्होंने सिक्सटी सेवन रन किए। अच्छे प्लेयर है यहाँ से बीस पच्चीस रन आपको करते हुए नजर आ सकती है, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। मृदुला जडेजा वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगी, दस मैच के अंदर तीन सौ चौवालीस रन है। Right arm right handed batting के साथ साथ यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, दस मैच के अंदर तीन सौ चौवालीस रन किए हुए हैं और आगे भी इनसे एक अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद रहेगी। तो ये टॉप के चार प्लेयर हैं, इनमें से कम से कम नहीं तो यहाँ से तीन प्लेयर आपकी टीम के अंदर जरूर चाहिए। कृष्णा अनुवाडिया ओके ओके रहेंगी। यहाँ पर नेहा चावड़ा को आप लोग ट्राई कर सकते हो, दस मैच के अंदर बारह विकेट है, यहाँ से सतहत्तर रन है, उन्होंने भी ओडीडी में यह कारनामा किया है। बाकी रीना डाभी की बात करो तो इन्होंने भी दस मैच के अंदर बारह विकेट निकाले हुए हैं। तो इन दोनों प्लेयर में से किसी एक को लेना है आपको, क्योंकि हम लोग यहाँ से बंगाल की चार से पाँच बॉलर ले रहे हैं, जो कि ऑलराउंडर और बॉलर मिला के यहाँ पर कुछ चार से पाँच ले रहे हैं, तो यहाँ पर इनमें से किसी एक को हमें छोड़ना पड़ेगा। सरस्वती कानोजिया थोड़े से ओके ओके रहेंगे। देखो ये बैटिंग पे पाँचवें छठे नंबर पर आती है, मैंने यहाँ पे नौवें नंबर पर मेंशन किया है, तो ये बैटिंग से भी ऊपर आ सकती है, तो यही आपको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलना है। बाकी निराली ओझा को ट्राई कर सकते हो, बाकी था, थापेटला ओके ओके रहेंगी, ये भी बैटिंग से कभी कभी ऊपर आ सकती है। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगी तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है, कौन से प्लेयर को हम लेकर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करते हैं, मैंने ऐसे आर रुपैल को लिया। देखो यहाँ पर दो प्लेयर हैं, यहाँ से प्रियंका बाला और पी पॉल। पी पॉल तो लास्ट मैच खेली नहीं, लेकिन प्रियंका बाला भी ज़बरदस्त प्लेयर है। लेकिन मैं यहाँ से एक बॉलर्स ज़्यादा लेना चाह रहा हूँ। यहाँ से बंगाल के, मैंने आपको पहले बताया कि मैं यहाँ से बंगाल के वुमन वुमन के बॉलर्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करूँगा, तो इसके लिए मैं यहाँ से प्रियंका बाला को मैंने ड्रॉप किया है। बाकी प्लेयर अच्छी वही है। बाकी रूपारेल यहाँ से ओपनिंग करेगी, वही बात है, तो इनसे हम लोग थोड़ी बहुत उम्मीद करेंगे। बैटिंग सेक्शन में से ऐसे एम जाडेजा, जे जाडेजा और ऐसे डी गुज्जर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से देखो ती तिथि स्वपन दास एक बड़ी प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही से अच्छा कर सकती है। सुमित विश्वास एक अच्छी प्लेयर है, लेकिन बॉलिंग सेक्शन से शायद ये ओवर्स करेगी या नहीं करेगी ये फिक्स नहीं है। इसके लिए मैंने चार बॉलर्स ऐसे लिए जो कि फिक्स ओवर्स करवाई सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे पी निमावत के साथ ऐसे मिता पॉल रहेंगी और ऐसे सुसन बृष्टि सुसंसा माजी रहेगी। आ, बाकी अदरवाइज ऑप्शंस की बात करते हैं ऐसे मंडल तो एक ओके ओके रहेंगी, लेकिन यहाँ से एन चावड़ा को ट्राई कर सकते हो। दीप्ति तो खेलने वाली नहीं है तो इनके बारे में ज़्यादा कुछ बात करेंगे नहीं। और ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से सुकन्या परिदा, जुमिया खातून, यहाँ से साइकिया इशाक और गोहार सुल्ताना हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर अदर ऑप्शंस की बात करूँ तो अगर ये खेलती है यहाँ साइकिया प्रणय आइच तो इनको डेफिनेटली मैं लेके जाऊँगा। ज़बरदस्त प्लेयर यहाँ से कभी भी दो तीन विकेट निकाल सकती है। ऐसे तीर्थस साधु को आप लेके जा सकते हो और यहाँ पर एन एन ओझा भी एक अच्छी चॉइस बन सकती है। टीम की बात करूँ तो कुछ इस तरह से रहेगी, कैप्टन रहेगी मिता पॉल, वाइस कैप्टन रहेगी ऐसे गोहार सुल्ताना। अदरवाइज यहाँ पर बिस्टी सुसंता मांझी को कर सकते हो, यहाँ से जुमिया खातून को कर सकते हो। दोनों में से किसी एक को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। ऐसा ऊपर से डी गुज्जर भी एक अच्छी चॉइस है जो कि यहाँ पर ओपनिंग या वन डाउन भी करेगी और तीन चार ओवर्स भी करेगी, तो इसके लिए आप लोग इनको भी ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे कि जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी मीनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।